नमस्कार आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स लाइब मैं हूँ आमकी साज सचन दुनिया भर में जितने क्रिकेट फैंस हैं उनमें से 85 परतीशत हमारे एशिया में ही रहते हैं इसलिया आस से जिस टीम की धाक एशिया में होती है उसका रुदबा वर्ल्ड क्रिकेट में काफी जादा होता है तीस अगस से एशिया कप क्रिकेट टॉर्नमेंट का सोलवा एडिशन अब शुरू होने जा रहा है इस बार मुकाबला वन डे फॉर्मेट में होगा पिसले साल ये टॉर्नमेंट T20 फॉर्मेट में खिला गया था सबसे पहले हम ये देखते हैं कि अब तक एशिया की किस टीम ने कितनी मेज़ो ट्रॉफी जो हैं अपने नाम कर ली है बात करेंगे इनके स्टाट्स के उपर भी तो पागिस्तान का जीत परसंटेज सबसे जादा नजर आता है इश्यकप की छे टीमें में सबसे जादा ICC और ACC किताब भले भारत ने जीते हैं लेकिन तीनों फॉर्माट्स के मैचों को मिलाकर सबसे जादा विनिंग परसंटेज पागिस्तान टीम करा है पागिस्तान ने टेस्ट वन डे और टी ट्वन टी मिलाकर 48.19 परतीशत मैच जीते हैं भारत ने 46.69 परसंट मैच जीते हैं टीम ने पहला इंटरनेशन मुकाबला 25.1932 को इंग्लेंड में इंग्लेंड के खिलाव खिला भारत के ओवल और प्रदर्शन की बात करें तो टीम इंडिया ने कुल 1810 मैच खिले हैं जिसमें से टीम ने 845 मैच जीते हैं और 681 मैचों में टीम को हार पिली हैं और साथ ही वंडे मैचों की बात करें तो टीम ने 1032 मैच खिले हैं जिसमें टीम को 541 मैचों में जीत पिली और 449 में हार का सामना करना पड़ा अब दूसरी और बात करते हैं शेलंका टीम की बारत के बाद इन्होंने सबसे जादा बार मेजर ट्रॉफी जीते हैं जहां टीम ने पहला मुकाबला 7 जून 1975 को खेला था तो महीं ओवरॉल परफॉर्मेंस की बात की जाए तो शेलंका टीम ने कुल 1386 मैच खिले हैं जिसमें से टीम ने 588 मैच जीते हैं और 656 मैचों में टीम को हार मिली है वन डे फॉर्मेट्स की बात करें तो टीम ने कुल 894 मैच के लिए हैं जिसमें टीम ने 409 मैचों में जीत हासिल करी और 441 में टीम को हार का सामना करना पड़ा अब बात पाकिस्तान टीम की जो की वर्तवान समय में अफगानिस्तान टीम के खिलाब तीन चूने से बंडे सीरीज जीत का टीम ODI रैंकिंग्स में नंबर एक पर पहुँच गई है पाकिस्तान भले ही बड़ी ट्रोफी जीतने में शिलंका और भारत से पीछे रही हो लेकिन तीनों फॉर्मेट्स मिलाकर उनका विनिंग परसंटेज बहुत अच्छा है बागिस्तान ने ओवरॉल कुल 1632 मैच के लिए हैं जिसमें टीम ने 788 मैच जीते हैं और 640 में टीम को हार मिली है वोई बंडे में पाक टीम ने अब तक 956 मैच के लिए हैं जिसमें 506 में जीत और 421 में हार का सामना करना पड़ा अब बात बांगलादेश टीम की बांगलादेश टीम ने पहला क्रिकेट मैच 31 मार्च 1986 को खेला बांगलादेश ने बंडे में 415 मैच के लिए हैं जिन में टीम ने 152 मैचों में जीत हासिल की हैं और 254 मैच में टीम को हार मिली है बात करें अफगानिस्तान टीम की तो ओवरॉल अपने 55.01 परतीशत अफगानिस्तान में मैच जीते हैं हाला कि टीम ने जातर मुकाबले नॉन टेस्ट प्लेइंग कंट्रीज के के लाव के लिए हैं वन डे में अब तक टीम का प्रदेशन बात करें तो 150 मैच के लिए हैं तेटर मैचों में टीम को जीत मिली और 72 में टीम को हार का सामना करना पड़ा अब बात करें नेपाल की तो नेपाल पहली बार किसी बड़े चॉर्नमेंट में अब खेलने जा रहा है लहाजा इस टोरी में नेपाल के आंकडे शामिल नहीं किये जा रहे हैं तो ये हैं छे बड़ी टीमें जो इस बार एशिया कप में आपको नजर आएंगी बड़ी ठकर की बात करें तो भारत और पाकिस्तान का सामना दो तारीक को होना है जिसका सभी फैंस बेस अबरी से इंतजार कर रहे हैं आप कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि इस बार एशिया कप में आपको क्या लगता है कौन सी टीम बाजी मारेगी और बहतर परफॉर्मेंस करके तमाम क्रिकेट फैंस का दिल जीत लेगी खिलाल इस वीडियो में अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शिर्ट जरूर कीजेगा और कॉमेंट्स में अपनी राय जरूर दीजेगा